सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी वर्कर्स का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई वीडियो में। तो जैसे कि आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में किसी गर्भवती महिला का न्यू रजिस्ट्रेशन करते हैं तो यहाँ पे न्यू रजिस्ट्रेशन करने के साथ साथ ही यहाँ पे आप लोगों को कुछ कलर कोडिंग दिखाया जाता है। तो इस कलर कोडिंग का मतलब क्या है आपको इस वीडियो में बताएंगे। साथ ही साथ आपको पोषण ट्रैकर ऐप में जो गर्भवती महिला का न्यू रजिस्ट्रेशन आप लोग करते हैं तो न्यू रजिस्ट्रेशन से लेके उसको migrate करने तक की जो भी प्रक्रिया होती है उसके बारे में आपको बताएंगे। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। वीडियो को आप लोग शुरू से लेके लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए, जैसे कि हम किसी गर्भवती महिला को न्यू रजिस्ट्रेशन जो करते हैं वो यहाँ पे न्यू पंजीकरण पे क्लिक करके यहाँ पे जो भी डिटेल्स मांगा जाता है उसको हम लोग डाल के यहाँ पे सबमिट कर देते हैं। तो जैसे ही सबमिट करते हैं तो आपका जो लाभार्थी है वो यहाँ पे सबमिट हो जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको आगे में एक कलर कोडिंग दिखाया जाता है। तो इस कलर कोडिंग का मतलब क्या है चलिए जान लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप येलो कलर में आप लोग देख रहे हैं कि ये गर्भवती महिला जो है येलो कलर दिखा रहा है। तो येलो कलर जो होता है चार महीने से लेकर छः महीने के बीच में जो गर्भवती महिला रहेगी उसको यहाँ पे येलो कलर में दिखाया जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे तीनों कैटेगरी में आपको येलो कलर देखने को मिल रहा है। तो ये देख सकते हैं कि चार महीने की एक गर्भवती महिला है, ये छः महीने की गर्भवती महिला है और ये छः महीने की गर्भवती महिला है, ठीक है। और जैसे ही आप लोग यहाँ पे रेड कलर देखेंगे तो रेड कलर का मतलब होता है सात आठ नौ, यानी कि तीन महीने के बीच में अगर गर्भवती महिला रहती है सात आठ नौ, तो यहाँ पे आपको रेड कलर में जो ऑप्शन है वो देखने को मिल जाता है। तो इस रेड कलर के ऑप्शन से हम समझ सकते हैं कि अब इस गर्भवती महिला का जो जो भी डिलीवरी होगा उसको हम लोग यहाँ से आसानी से migrate कर सकते हैं, क्योंकि इसका नियम यही है कि आप लोग सात महीने के बाद ही किसी गर्भवती महिला को पोषण ट्रैकर ऐप में migrate कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे कि हम यहाँ पे जो चार महीने की गर्भवती महिला है या छः महीने की जो गर्भवती महिला है उसके थ्री डॉट पे हम लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे स्तनपान कराने वाली महिला कैटेगरी में भेजने के लिए, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर देख पाएंगे कि beneficiary is only six month pregnant delivery date can be selected seven month, यानी कि जिस भी गर्भवती महिला को आप लोग migrate करेंगे तो उसका जो प्रेगनेंसी मंथ होना चाहिए वो सेवन मंथ से ऊपर होना चाहिए, तभी आप लोग यहाँ से उसका डिलीवरी का डेट डाल के आप उसको migrate कर सकते हैं। अगर वो सिक्स मंथ की रहेगी तो आप यहाँ से उसको migrate नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं कि जो एट महीने की गर्भवती महिला है, यानी आठ महीने की ये जो गर्भवती महिला है उसका हम यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद स्तनपान कराने वाली महिला में भेजने के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये आठ महीना की गर्भवती महिला है और यहाँ पे जो ऑप्शन आप लोगों को यानी कि जो मैसेज शो कर रहा था वो यहाँ से हटा दिया गया है। तो इसका मतलब है कि आप यहाँ पे सात मंथ, आठ मंथ और नौ मंथ की गर्भवती महिला को यहाँ पे आसानी से migrate कर सकते हैं, ठीक है। और एक चीज़ आप लोगों को और बताना चाहूँगा, अगर आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में New Registration कर रहे हैं तो जो एल एम पी डेट आप लोग डालते हैं उसको आप लोग थोड़ा ध्यान से डालिएगा, क्योंकि अब इसमें एक ऑप्शन है कि यहाँ पे एल एम पी डेट डालने के बाद आप फिर से उसका जो एल एम पी डेट है वो चेंज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पे ध्यान देने की ज़रूरत है। जैसे कि यहाँ पे हम प्रोफाइल अपडेट पे क्लिक करके आपको दिखा देते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप लोग एल एम पी डेट वाले ऑप्शन पाएंगे तो यहाँ पे आपका जो एल एम पी डेट है वो चेंज करने का ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं हम एल एम पी डेट पे क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पे एल एम पी डेट का जो ऑप्शन है वो खुल के नहीं आ रहा है। तो इस प्रकार से आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि जो एल एम पी डेट है उसको आप लोग थोड़ा सावधानी से भरिएगा कि फिर से आपको बाद में कोई सुधार करना ना पड़े। तो इस वीडियो में आप लोगों के लिए फ़िलहाल इतना ही। अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको ज़रा सा भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। और इस वीडियो से रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेश्चन हो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।